एक तालाब में एक सुनेरा हंस रहता था। तालाब के किनारे दो बेटिया और उसके मा का परिवार भी रहता था। वे इतने गरीब थे कि कभी कभी दो वक्की रोटी भी नहीं खापाते थे। हंस ने उनकी यह स्तिती देखी और गरीब परिवार पर दया कई। उसने सोचा और अंत में एक समाधान निकाला हंस ने एक एक करके अपने सुनेरे पंग गिराने का और गरीब परिवार को देने की सोची वे उस पंग को बेच कर आरामदायक जीवन जी सकते थे और परियाप्त कमाई करके अपने लिए अच्छी जीवन शैली निर्मान कर सकते थे हंस ने बहुत विचार किया और अतह योजना पर आगे बढ़ने का निर्ने लिया हंस के घर आने पर मा आश्चरिय चकित हो गई उसने हंस से पूछा कि तुम तो जानते हो कि हम तुमारे लिए कुछ भी प्रदान नहीं कर सकते हैं फिर वह यहां क्यूँ आया है हंस ने उत्तर दिया कि वह वहां कुछ लेने नहीं आया है बलकि उसके पास एक प्रस्ताव था हंस ने अपना एक पंग गिरा कर परिवार को दे दिया वह हर दिन ऐसा ही करने लगा सोना बेच कर इतनी कमाई कर रहा था परिवार कि वह सुखी और आरामदायक जीवन जीने के काबिल हो गया था हाला कि मा जल्दी ही लालची हो गई और अगली बार जब हंस उनके घर आया तो उसने उसके सारे पंक उखारने का फैसला किया उसने अपने बेटी उसे कहा कि वह हंस पर पूरा भरोसा नहीं कर पा रही है और उसे संदे है कि कुछ दिनों बाद वह अपने घर नहीं आएगा जिससे परिवार फिर गरीब हो जाएगा यह सुनकर बेटिया नाखुश हो गई और उन्हें हंस के प्रती सानुभुती होने लगी अगले दिन जब हंस आया तो मा ने उसे पकड़ लिया और उसके सारे पंक तोड़ दिये लेकिन उसे आश्चरिय हुआ पंक अब सुनेरे नहीं रहे वे सामान्य पंक थे जिसका कोई मोल नहीं था हंस ने बताया कि वह उसके सुयम इच्छा से सुनेरे पंक गिरा रहा था और क्योंकि माने उसके पंक को जबरदस्ती तोड़ा था इसलिए उसके लिए नियमित पंकों के अलावा और कुछ नहीं थे स्वयम की क्रूरता से मां बहुत ही दुखी हुई और हमेशा की तरह फिर वह लोग गरीब हो गए तो हमें इस कहानी से यह सीख मिलती है कि हम किसी भी चीज की इच्छा कर सकते हैं लेकिन वह इतनी तीवर नहीं होनी चाहिए कि वह किसी और के लिए यहां तक की हमारे लिए भी हानिकारक साबित हो हमें पता होना चाहिए कि कब रुखना है और कितना परियापत है खुद के लिए ऐसी ही और कहानिया सुनने के लिए हिंदी केडो फैंसी टीवी को सब्सक्राइब करें